Hello friends and student, pharmaceutical quality assurance BP606T के इस वीडियो में हम लोग quality control of packaging material में quality control test for metal containers के बारे में बात करेंगे और quality control test for plastic containers के बारे में बात करेंगे। इसके लास्ट वीडियो में हम लोगों ने quality control test for glasses के बारे में बात किया था। जो ग्लास के कंटेनर हैं उनमें कौन-कौन से Quality Control Test होते हैं उनके बारे में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में बात किया था। इस वीडियो में हम लोग जो हमारे होते हैं यहाँ पे मेटल कंटेनर्स और Plastic Containers जिनको हम लोग अपने फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज करते हैं उनके Quality Control Test के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग Quality Control जो हमारे टेस्ट होते हैं उनके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग जो यहाँ पे मेटल कंटेनर्स यूज करते हैं उनके Quality Control Test के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे होते हैं यहाँ पे मेटल के कंटेनर उनको अधिकतर हम लोग जो हमारी ट्यूब्स वगैरह होती हैं उनको वहाँ पे प्रिपेयर करने के लिए, या हम कह सकते हैं कि जो हमारा ऑइंटमेंट वगैरह है, जो हमारी क्रीम वगैरह है, उनको वहाँ पे पैक करने के लिए हम लोग जो हमारे मेटल के कंटेनर्स होते हैं उनको अधिकतर यूज करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इसके Quality Control Test के बारे में बात करते हैं तो हमारा वो लॉट जिसकी हमें वहां पे टेस्टिंग करनी होती है उसमें से अप्रॉक्सीमेटली हम कह सकते हैं 50 ट्यूब्स को हम लोग हम लोग सबसे पहले लेते हैं और फिर उसको यहाँ पे अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो जब हमारी ट्यूब्स अच्छे से वहां पे वॉश हो जाती हैं तो उस कंडीशन में जो हमारा ऑइंटमेंट वहां पे बेस होता है, हमारा वो सूटेबल ऑइंटमेंट बेस होता है, उसको फिर हम लोग हम लोग यहाँ पे करते हैं मोल्टन, या हम कह सकते हैं कि हल्का सा उसको वहां पे कर लेते हैं मेल्ट, और उसके बाद में फिर हम लोग जो हमारी ट्यूब्स है उनके अंदर उसको वहां पे प्लेस कर देते हैं। तो उसके बाद में जब हमारी जो ट्यूब्स है उनके अंदर ऑइंटमेंट बेस हम लोग प्लेस कर देते हैं तो उसको फिर हम लोग अच्छे से वहां पे क्लोज कर देते हैं और इसका जो एंड होता है उसको हम लोग फिर अच्छे से यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। फिर उसको हम लोग, अ, हम कह सकते हैं ओवर द नाइट 15 टू 20, अ, डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर पे हम लोग फिर उसको वहां पे स्टैंड कर देते हैं, वहां पे छोड़ देते हैं। तो उसके बाद में हमारा वो जब यहाँ पे, अ, एक तरह से एक रात कंप्लीट हो जाती है, ओवर द नाइट वो वहां पे हम लोग छोड़ देते हैं। तो उसके एक तरह से बाद में हम लोग यहाँ पे फिल्ट्रेशन की प्रोसेस को हम लोग करते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारे होते हैं यहाँ पे एक तरह से वो मेटल होते हैं, बैक्टीरियोलॉजिकल फिल्टर्स होते हैं जिसमें हम लोग फिल्टर पेपर को यूज करते हैं, उसको हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं, जिसकी की जो होती है पोरेसिटी वो हमारे अनुसार होती है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो जो भी हम यहाँ पे फिल्टर उपयोग करते हैं उसको हम लोग यहाँ पे हीटेड एक तरह से कर लेते हैं और इसको हम लोग जो हमारा ऑइंटमेंट बेस हमने अपने ट्यूब्स के अंदर पैक किया है उसका जो हमारा होता है मेल्टिंग रेंज उसके ऊपर के टेम्परेचर पे हम लोग इसको यहाँ पे हीट कर लेते हैं। वो जैसे कि हमारी जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है वो वहां पे आसानी से हो, जो भी हमारा ऑइंटमेंट बेस है वो उस टेम्परेचर पे आसानी से मेल्ट हो जाए। तो उस कंडीशन में अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि जो हमारी ट्यूब्स होती हैं उनको हम लोग एक वहां पे कह सकते हैं सर्टेन रेट से हम लोग स्क्वीज करने का काम करते हैं, उसको प्रेस करने का काम करते हैं, जिससे कि उसका जो कंटेंट है एक वहां पे हम कह सकते हैं कि सर्टेन रेट से हमारी ट्यूब्स में से वो बाहर निकले। तो उसके बाद में जो हमारा होता है फिल्टर होता है, उसके थ्रू हम लोग उसको वहां पे करते हैं, पास करते हैं और जो हमारा फिल्टर होता है उसके नीचे हम लोग वैक्यूम क्रिएट कर देते हैं, जिससे कि हमारा रेट ऑफ फिल्ट्रेशन वहां पे इंक्रीज हो जाए। तो उसके बाद में हमारा एक तरह से जब जो हमारा ऑइंटमेंट हमारा जो फिल्टर पेपर है उससे वहां पे फिल्टर हो जाता है, तो उस कंडीशन में जो हमारा फिल्टर एक तरह से पेपर होता है फिर उसको हम लोग अच्छे से वहां पे वॉश कर लेते हैं और इसको हम लोग यहाँ पे तीन बार एक तरह से वॉश करते हैं। जो हमारा होता है वो थर्टी एम एल क्लोरोफॉर्म है, उसकी जो होती है सक्सेसिव क्वांटिटी, उसके साथ में हम लोग तीन बार अपना जो हमारा फिल्टर पेपर है उसको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। उसके बाद में जो हमारा फिल्टर पेपर होता है फिर हम उसको अच्छे से ड्राई कर लेते हैं। तो, तो इस प्लेस पे जो हम लोगों ने ऑइंटमेंट यूज किया था, अगर उसके अंदर जो हमारी ट्यूब्स के होते हैं मेटल के ट्रेसेस अगर वो वहां पे आ जाते हैं तो वो हमारे फिल्टर पेपर के ऊपर वहां पे एक तरह से वो रुक जाते हैं। तो उस कंडीशन में जब हमारा फिल्टर पेपर यहाँ पे कम्प्लीटली ड्राई हो जाता है तो फिर उसको हम लोग यहाँ पे एग्जामिन करते हैं। जो भी हमारा फिल्टर पेपर है उसको हम लोग यहाँ पे एग्जामिन करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग इसको जो हमारे होते हैं यहाँ पे एक तरह से मैग्नीफाइंग ग्लासेस होते हैं उनको यहाँ पे उपयोग करते हैं, जो हमारे माइक्रोस्कोप्स वगैरह होते हैं उनको यहाँ पे उपयोग करते हैं और अच्छी जो लाइटिंग है उसके साथ में हम लोग इसको यहाँ पे एग्जामिन करने का काम करते हैं। तो इसमें हम लोग वो ग्रेट्यूल्स होते हैं, हम कह सकते हैं कि वन एम एम स्क्वायर के जो हमारे ग्रेटिंग्स वगैरह होते हैं उनको हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं, या सिंपली कह सकते हैं कि जो हमारी स्केल है उसको हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं, जिससे कि जो भी हमारे वहाँ पे मेटल के ट्रेसेस है उनका साइज हम लोग आसानी से डिटरमाइन कर पाए। तो इस कंडीशन में हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से कह सकते हैं कि किन किन साइज के जो मेटल हैं उनको वहां पे एग्जामिन करते हैं। तो जो भी हमारा वहां पे होता वो मेटल का पार्टिकल्स होता है जिसका कि साइज यहाँ पे एक एम एम या उससे ज्यादा का होता है, उसके हमारे कितने नंबर्स हैं उसको हम लोग वहां पे एग्जामिन करते हैं। हमारा जो वहां पे होता वो मेटल का पार्टिकल्स अगर उसका रेंज एक एम एम से जीरो पॉइंट फाइव एम एम के बीच है तो उसका भी जो नंबर है वो हम लोग वहां पे एग्जामिन करते हैं। और अगर जो हमारा वहां पे होता है मेटल का पार्टिकल उसका जो साइज का रेंज है वो 0.5 mm से 0.2 mm के बीच का है तो उसका भी नंबर हम लोग यहाँ पे एग्जामिन कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग अब इसको जो भी हमारे इस प्लेस पे आते हैं पार्टिकल, उनको हम लोग उनके जो साइज है उसके अनुसार उसको एक स्कोर वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर जो हमारा पार्टिकल है उसका साइज हमारा है एक एम एम या उससे ज़्यादा का है तो उसका स्कोर हमारा यहाँ पे 50 हो जाएगा। और अगर जो हमारे पार्टिकल हैं जिनका साइज एक एम एम से वहाँ पे वो ज़्यादा है, अगर वो दो हैं तो ये हमारा 50 प्लस 50 100 हो जाएगा। इस तरह से हम लोग इसको यहाँ पे स्कोर प्रोवाइड करते हैं। तो जो हमारा पार्टिकल होता है जिसका कि जो साइज है वो हमारा होता है 0.5 mm से ज़्यादा होता है बट एक एम एम से वो वहाँ पे कम होता है, उसका स्कोर हमारा यहाँ पे 10 होता है। अगर जो हमारा पार्टिकल है वो हमारा जीरो पॉइंट वो टू एम एम से यहाँ पे ज़्यादा है और 0.5 mm से अगर कम है तो उस कंडीशन में इसका स्कोर हमारा यहाँ पे 2 हो जाएगा। और वो पार्टिकल जिनका की साइज 0.2 mm से कम होता है उसका हमारा कोई भी स्कोर यहाँ पे नहीं होता है। तो इस तरह से हम लोग जो हमारा स्कोर है वो यहाँ पे अपने पास नोट डाउन करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट आता है उसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में अगर जो हमारा टोटल स्कोर है वो हमारा 100 से कम है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट वहाँ पे कंप्लाइज हो जाता है, हमारी ट्यूब्स जो उस प्लेस पे पास हो जाती हैं। अगर जो हमारा टोटल स्कोर है वो हमारा 150 से अगर ज़्यादा होता है तो हमारा टेस्ट वहाँ पे फेल हो जाता है। और अगर जो हमारा स्कोर है वो 150 से और 100 के बीच में होता है तो उस कंडीशन में हमें अपने टेस्ट को यहाँ पे रिपीट करने की आवश्यकता होती है। तो आसान तरीके से यहाँ पे स्कोर जो हमारा क्या है कि अगर हमारा पार्टिकल एक पार्टिकल एक हमारा एक एम एम का आया या उससे ज़्यादा है तो उस कंडीशन में हम लोग उसको वहाँ पे 50 स्कोर देंगे। उसके बाद में अगर हमारे एक तरह से वो तीन पार्टिकल का जो साइज है वो जीरो पॉइंट एक तरह से फाइव से एक एम एम के बीच का है तो उस कंडीशन में उसका स्कोर हमारा हो जाएगा टेन इंटू थ्री हो जाएगा, तो ये हमारा टोटल एट्टी हो जाएगा। और अगर हमारे उसके अंदर वो 10 पार्टिकल्स ऐसे हैं जिनका की साइज 0.2 से हमारा हम कह सकते हैं कि वो 0.5 के बीच में है तो उस कंडीशन में उसका जो स्कोर है टू इंटू टेन हो जाएगा, तो ये हमारा 20 हो जाएगा। तो ये कितना हो गया हमारा, ये हमारा हो गया एक तरह से 80 प्लस ट्वेंटी हंड्रेड हो गया। तो इस कंडीशन में क्या है कि हमारा टेस्ट वहां पे कंप्लाई हो जाएगा। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि इस तरह से जो भी हमारे होते हैं मेटल के कंटेनर उनका हम लोग यहाँ पे Quality Control Test कर लेते हैं। अब हम लोग यहाँ पे Quality Control Test for plastic containers के बारे में बात करेंगे। तो जो हमारा प्लास्टिक कंटेनर्स है उसको हम लोग अधिकतर अपने फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग में उपयोग करते हैं। तो अगर हम लोग इसके Quality Control Test के बारे में बात करते हैं तो इसका जो हमारा सबसे पहला टेस्ट है that is called the leakage test. तो इस कंडीशन में अगर कोई हम प्लास्टिक की बॉटल प्रिपेयर कर रहे हैं तो उस कंडीशन में उसका हम लोग लीकेज टेस्ट सबसे पहले यहाँ पे करते हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे जो हमारी होती हैं प्लास्टिक के कंटेनर हैं उसके हम लोग यहाँ पे 10 जो कंटेनर हैं उनको वाटर से वहाँ पे फिल कर देते हैं। उसके बाद में जो वहाँ पे इंटेंडेड हमारा क्लोज़र होता है उसको हम लोग प्रॉपरली वहाँ पे फिट कर देते हैं और उसको फिर हम लोग जो हम, हम कह सकते हैं रूम टेम्परेचर पे हमारा जो होता है फिल्टर पेपर उसके ऊपर वहाँ पे उल्टा करके एक तरह से इन्वर्टेड करके हम लोग वहाँ पे 24 आवर तक के लिए इसको प्लेस कर देते हैं। तो आसान तरीके से कहें कि वो हमारा प्लास्टिक के कंटेनर जिनको हमको वहाँ पे टेस्ट करना है उनमें से हम लोग 10 कंटेनर लेते हैं, उनको पानी से अच्छे से भर लेते हैं। उसके बाद में उसका जो हमारा क्लोज़र है उससे अच्छे से टाइट कर लेते हैं। फिर उसको हम लोग रूम टेम्परेचर पे हम लेते हैं फिल्टर पेपर और उसके ऊपर उसको उल्टा करके वहाँ पे रख देते हैं। जो हमारा कैप होता है वो नीचे के साइड होता है और उसकी बॉडी वहाँ ऊपर के साइड होती है और इसको हम लोग 24 आवर के लिए छोड़ देते हैं। तो इस कंडीशन में अगर जो हमारा उस प्लेस पे फिल्टर पेपर है उसके ऊपर हमें लीकेज का कोई भी साइन अगर देखने को प्राप्त नहीं होता है तो उस कंडीशन में जो हमारा वहाँ पे कंटेनर है वो हमारे टेस्ट को यहाँ पे पास कर जाता है। उसके बाद में जो हमारा अगला है test that is called the collapsibility test. तो इस टेस्ट को हम लोग उस कंडीशन में करते हैं अगर जो हमारा कंटेनर है उसको हमें स्क्वीज्ड करना है, मीन्स हमें अगर हम इस प्लास्टिक के कंटेनर की ट्यूब्स वगैरह प्रिपेयर कर रहे हैं तो उस कंडीशन में हम लोग इस टेस्ट को यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि जो भी हमारी वहाँ ट्यूब्स वगैरह होती हैं उसको हम लोग उस प्लेस पे एक तरह से उसकी करते हैं कोलैप्सिंग करते हैं, हम कह सकते हैं इनवर्ट की तरह उसको वहाँ पे प्रेस करने का काम करते हैं। तो जब हम लोग उसको वहाँ पे प्रेस करते हैं तो उस कंडीशन में हमारा उसके अंदर वो जो भी उसके अंदर कंटेंट होता है उसका जो है हमारा एक तरह से वो 90% से ज़्यादा कंटेंट हमारा उसमें से एक रिक्वायर्ड रेट के साथ में हमारे हम कह सकते हैं कि एक एम्बिएंट टेम्परेचर पे हमारी ट्यूब्स के अंदर से बाहर निकलना चाहिए। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हम प्लास्टिक की ट्यूब्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं अगर उसके हम लोग जो कोलैप्सिबिलिटी टेस्ट है उसके बारे में बात करते हैं तो उसकी हम लोग करते हैं कोलैप्सिंग अंदर की ओर, मीन्स उसको वहाँ पे दाबते हैं। तो उस कंडीशन में अगर हम लोग उसको एक तरह से एम्बिएंट वहाँ टेम्परेचर पे रखते हैं और उसको वहाँ पे दाबते हैं तो उस कंडीशन में वो वहाँ पे रिक्वायर्ड रेट के साथ में वहाँ पे उसके अंदर का जो कंटेंट है उसका 90% से ज़्यादा कंटेंट हमारा बाहर निकल आना चाहिए। तो उस कंडीशन में हमारा जो होगा एक तरह से कोलैप्सिबिलिटी टेस्ट वो यहाँ पे पास हो जाएगा। उसके बाद में है हमारा अगला टेस्ट, ये है हमारा वाटर वेपर परमिएबिलिटी टेस्ट। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग जो भी हमारे कंटेनर है उनमें से 5 कंटेनर को हम लोग वहाँ पे वो लेते हैं और उसके अंदर जो हमारा होता है एक तरह से हम कह सकते हैं वाटर, उसको वहाँ पे जो होता है नॉर्मल वॉल्यूम वहाँ तक उसको हम लोग फिल कर देते हैं। फिर उसको अच्छे से वहाँ पे करते हैं, एक तरह से वो सील कर देते हैं और फिर उसको जो हमारा एल्युमिनियम का फॉयल होता है उससे अच्छे से हम लोग यहाँ पे सील कर देते हैं। तो उसके बाद में अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि अब हम लोग जितनी भी हमारी वहाँ पे कंटेनर हैं उनका हम लोग अलग-अलग एक्यूरेटली उनको वे कर लेते हैं और फिर उसको हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 14 डेज तक के लिए हम लोग वहाँ पे छोड़ देते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा वहाँ पे इन्वायरमेंट होता है जहाँ पे हम लोग इसको रखते हैं वो ह-, उसकी जो हमारी वो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो 60 प्लस माइनस 5% रिलेटिव ह्यूमिडिटी वहाँ पे हम लोग मेंटेन करते हैं। और इस कंडीशन में जो टेम्परेचर है वो 20 टू 25 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर पे हम लोग 14 डेज तक के लिए उसको वहाँ पे रख देते हैं। तो उस कंडीशन में जब हमारे 14 डेज वहाँ पे पूरे हो जाते हैं तो फिर हम लोग जो हमारे कंटेनर्स हैं उनका रीवेट वहाँ पे करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर जो हमारा वहाँ पे है कंटेनर उसका जो वहाँ पे वेट में लॉस हो रहा है वो वहाँ पे 0.2% से ज़्यादा का वेट लॉस नहीं होना चाहिए। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि 5 कंटेनर हम लोग वहाँ पे लेते हैं, एक जो हमारा होता है नॉर्मल वॉल्यूम तक वाटर को फिल कर देते हैं, एल्युमिनियम फॉयल से अच्छे से बॉटल को सील कर देते हैं। उसके बाद में फिर हम लोग उसको उसका वेट वहाँ पे वो ले लेते हैं, हर हमारी बॉटल का वेट ले लेते हैं, हर कंटेनर का वेट ले लेते हैं। उसके बाद में उसको हम लोग, अ, जो हमारा होता है 60 प्लस माइनस हाँ फाइव परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी और 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड के एक इन्वायरमेंट में वहाँ पे 14 डेज़ के लिए छोड़ देते हैं। फिर जब 14 डेज़ हो जाते हैं तो फिर उसका हम लोग हम लोग वहाँ पे फिर से वेट एक तरह से लेते हैं। और इस कंडीशन में अगर हमारा जो कंटेनर है उसका जो वेट में लॉस है वो 0.2% से कम है तो उस कंडीशन में हमारा जो कंटेनर है वो हमारा वाटर वेपर परमिएबिलिटी टेस्ट को पास कर जाता है। उसके बाद में जो हमारा है अगला टेस्ट वो है हमारा ट्रांसपेरेंसी टेस्ट। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग आईपी के अनुसार या जो भी हमारी स्टैंडर्ड, अ, बुक्स होती हैं उनके अनुसार एक स्टैंडर्ड सस्पेंशन प्रिपेयर करते हैं। तो इसमें जो हमारा हाइड्रोजन सल्फेट होता है उसका हम लोग लेते हैं 1 ग्राम लेते हैं और उसको हम लोग 100 एम एल जो वाटर है उसमें हम लोग प्लेस कर देते हैं और फिर उसको हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 6 घंटे के लिए एक साइड रख देते हैं। तो जब हमारा 6 घंटे हो जाता है तो फिर इसको हम लोग इसका यहाँ पे लेते हैं 25 एम एल लेते हैं और इसमें हम लोग अप्रॉक्सीमेटली वो 10% वेट बाई वॉल्यूम जो हमारा हेक्सामीन होता है उसको फिर हम लोग इसके अंदर ऐड कर देते हैं। और जब इसको ऐड कर देते हैं तो फिर इसको हम लोग 24 आवर के लिए एक स्टैंड बाई पोजीशन पे छोड़ देते हैं। तो इस तरह से हमारा एक स्टैंडर्ड सस्पेंशन यहाँ पे प्रिपेयर हो जाता है।
हाँ, तो जब हमारा यहाँ पे स्टैंडर्ड सस्पेंशन प्रिपेयर हो जाता है तो फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे टेस्ट सोल्यूशन को प्रिपेयर करते हैं। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा स्टैंडर्ड हमने सस्पेंशन प्रिपेयर किया था उसको यहाँ पे 16 फोल्ड तक, 16 गुना तक यहाँ पे हम लोग डाइल्यूट कर लेते हैं और ये जो हमारा डाइल्यूटेड सोल्यूशन होगा इसी को हम लोग यहाँ पे टेस्ट सोल्यूशन कहते हैं। तो इस कंडीशन में अब हम लोग क्या करते हैं कि फिर इसको हमारे हम लेते हैं 5 कंटेनर और उसके अंदर प्रॉपरली हम लोग फिल कर देते हैं और फिर उसके बाद में इसका जो एब्जॉर्बेंस है वो हम लोग यहाँ पे एक तरह से 64 नैनोमीटर की जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है उनके ऊपर हम लोग इसका एब्जॉर्प्शन वहाँ पे एक तरह से मेजर करते हैं। तो इस कंडीशन में इसको हम लोग कंपेयर करते हैं with the absorption of the water से हम लोग इसको कंपेयर करते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा एब्जॉर्प्शन का यहाँ पे रेंज होना चाहिए वो हमारा 0.37 से 0.43 के बीच में अगर है तो उस कंडीशन में जो हमारा वहां पे, अ, ग्ला-, प्लास्टिक का कंटेनर है वो इस टेस्ट को यहाँ पे पास कर जाता है। अब हम लोग अपने जो हमारा अगला टेस्ट है उस पे आते हैं, that is called the biological test. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग 3 टेस्ट को यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला है that is the systemic injection test. तो इसमें हम लोग जो एनिमल यूज करते हैं उसमें हम लोग जो हमारे एल्बिनो माइस हैं उनको यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो जैसा कि नाम से ही इंडिकेटेड है, हम लोग जो भी हमारे होंगे एनिमल उनके अंदर इसको यहाँ पे इंजेक्ट करेंगे। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारा सैंपल होता है और जो हमारा ब्लैंक होता है तो उसके लिए हम लोग उनको हम लोग यहाँ पे एक तरह से 5 जो हमारे माइस होते हैं उनके अंदर यहाँ पे इंजेक्ट करने का काम करते हैं। जो हमारा टेस्ट ग्रुप के वहां पे होते हैं 5 माइस होते हैं, उनके अंदर हम लोग सैंपल और ब्लैंक को यहाँ पे इंजेक्ट करते हैं और फिर हम लोग जो एनिमल्स हैं उनको यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। तो ये जो हमारा होता है एक तरह से इंजेक्शन, इसको हम लोग एक तरह से कह सकते हैं 4 आवर के बाद, 24 आवर के बाद, 48 आवर के बाद और यहाँ पे वो 72 आवर के बाद हम लोग इसको यहाँ पे रिपीट करते हैं। और इस कंडीशन में अगर जो हमारा वहां पे होगा टेस्ट एनिमल है उसके अंदर अगर हमें एक तरह से किसी भी प्रकार का वो सिग्निफिकेंट एक तरह से बायोलॉजिकल रिएक्टिविटी होती है वो वहां पे ज्यादा हमें देखने को प्राप्त नहीं होनी चाहिए। तो इस कंडीशन में अगर हमें जो है बायोलॉजिकल रिएक्टिविटी वो अगर अपने एनिमल में देखने को प्राप्त नहीं हो रही है तो उस कंडीशन में जो हमारा ब्लैंक है और जो हमारा सैंपल है वो हमारी जो रिक्वायरमेंट है उनको वहां पे मीट कर जाएगा, टेस्ट हमारा यहाँ पे पास हो जाएगा। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि हम लोग जो हमारा टेस्ट ग्रुप है उसका हम लोग लेते हैं 5 माइस लेते हैं और उनके अंदर जो हमारा सैंपल है उसको इंजेक्ट करते हैं। इसको हम लोग, अ, एक तरह से इंजेक्ट करते हैं एक तरह से 4 घंटे बाद, 24 आवर के बाद, 48 आवर के बाद और यहाँ पे 72 आवर के बाद इसको इंजेक्ट करते हैं और उनके अंदर जो होती है बायोलॉजिकल रिएक्टिविटी उसको हम लोग वहाँ पे एग्जामिन करने का काम करते हैं। तो अगर हमारे एनिमल के अंदर हमें एक तरह से किसी भी प्रकार की जो बायोलॉजिकल रिएक्टिविटी है देखने को प्राप्त नहीं होती है तो उस कंडीशन में हमारा जो टेस्ट है वो वहाँ पे पास हो जाता है। हमारा जो ब्लैंक है और सैंपल है वो हमारे रिक्वायरमेंट को वहाँ पे मीट कर जाता है। उसके बाद में जो हमारा अगला है टेस्ट, ये है हमारा इंट्रा क्यूटेनियस टेस्ट। तो इसमें जो हम लोग एनिमल यूज करते हैं वो हमारा रैबिट होता है। तो इस कंडीशन में हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि जो भी हमारा उस प्लेस पे होता है एग्जामिनेशन की साइट होती है, मीन्स जो हमारा होता है इंट्रा वो क्यूटेनियस मतलब स्किन के पास में ही हम देंगे, स्किन से हल्का सा नीचे इसको हम एक तरह से देंगे। तो जो हमारे एग्जामिनेशन की साइट होती है जहाँ पे हम लोग इंट्राक्यूटेनियस इंजेक्शन को वहाँ पे देते हैं, तो उस कंडीशन में हम लोग उस प्लेस पे हमें एक तरह से किसी भी प्रकार की रिएक्शन अगर देखने को प्राप्त होती है तो उसको हम लोग यहाँ पे एग्जामिन करते हैं। तो इसमें जो हमारा होता, होता है एरिथमा होता है, एडिमा होता है, जो हमारा होता है वो एक तरह से निरोसिस होता है, उसको हम लोग यहाँ पे एग्जामिन करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में इसको हम लोग वो 24 आवर पे देते हैं, 48 आवर पे इंजेक्शन देते हैं और हम कह सकते हैं वो 72 आवर पे हम लोग यहाँ पे इंजेक्शन यहाँ पे देते हैं और जो हमारे टिश्यूज हैं उनमें रिएक्शन को हम लोग यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। तो अगर हमें किसी भी प्रकार के रिएक्शन देखने को प्राप्त नहीं होती है तो उस कंडीशन में हमारा जो टेस्ट है वो यहाँ पे पास हो जाता है। उसके बाद में इस प्लेस पे जो हमारा इसका अंतिम टेस्ट है ये है हमारा आई इरिटेशन टेस्ट। तो जो हमारा हो, होते हैं बायोलॉजिकल टेस्ट, उसमें हमारा आई इरिटेशन टेस्ट के अगर हम लोग बारे में बात करते हैं तो इसमें भी जो हमारा एनिमल जिसको हम लोग यूज करते हैं वो रैबिट को यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारा सैंपल का एक्सट्रैक्ट होता है उसको हम लोग इस प्लेस पे अप्लाई करते हैं। जो हमारे रैबिट होते हैं उनकी आंख के पास में अप्लाई करते हैं और उस प्लेस पे जो हमारा होता है इरिटेशन का रिस्पॉन्स उसको हम लोग वहाँ पे ऑब्जर्व करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हमें उस प्लेस पे इरिटेशन का रिस्पॉन्स देखने को प्राप्त नहीं होता है तो हमारा टेस्ट वहाँ पे पास हो जाता है और अगर इरिटेशन देखने को प्राप्त होता है तो हमारा टेस्ट वहाँ पे फेल हो जाता है। उसके बाद जो हमारे प्लास्टिक्स हैं उनमें जो हमारा अगला टेस्ट है वो है हमारा द वो रेसिस्टेंस टू स्ट्रेस। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इस कंडीशन में जो हमारा वाटर होता है सबसे पहले उसको हम लोग यहाँ पे करते हैं एसिडिफाई करते हैं। दो मोलर एचसीएल को उपयोग करके सबसे पहले हम लोग इसको एसिडिफाई करते हैं। उसके बाद में हमको हमारा जो कंटेनर होता है, प्लास्टिक का कंटेनर होता है, उसमें जो हमारा एसिडिफाइड वाटर है उसको यहाँ पे प्लेस कर देते हैं और हम कह सकते हैं वो नॉमिनल जो उसकी कैपेसिटी होती है उस स्थान तक उसको वहाँ पे प्लेस कर देते हैं और फिर उसका हमारा जो दोनों एंड है ऊपर और नीचे की ओर से हम लोग फोर्स को यहाँ पे अप्लाई करते हैं, जिससे कि उसके ऊपर अगर कोई स्ट्रेस एक तरह से होता है, वो जैसे ट्रांसपोर्टेशन में है तो उस कंडीशन में हमारा एक एक तरह से डिब्बा रखा है, उसके ऊपर हमारा दूसरा है, तीसरा है, तो इस कंडीशन में जो स्ट्रेस की कंडीशन वहाँ क्रिएट होती है उसको वो कितना वहाँ पे रेसिस्ट कर सकता है, उसके लिए हम लोग ऊपर और नीचे से यहाँ पे फोर्स को अप्लाई करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग जो हमारा होता है ब्रेक होता है या हमारा वो डिटोरिएशन होता है उसको वहाँ पे हम लोग देखने का काम करते हैं। तो अगर हमारा जो कंटेनर है, प्लास्टिक कंटेनर है, वो वहाँ पे ब्रेक हो जाता है या उसका वहाँ पे वो डिटोरिएशन हो जाता है, मीन्स उसका जो स्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाता है, वो वहाँ पे एक तरह से पिचक जाता है, तो उस कंडीशन में वो टेस्ट को में फेल हो जाएगा। और अगर वो वहाँ पे एक तरह से किसी भी प्रकार का ब्रेक या डिटोरिएशन हमें देखने को प्राप्त नहीं होता है तो उस कंडीशन में हमारा टेस्ट यहाँ पे पास हो जाएगा। और इसमें जो हम है हमारा अंतिम test, that is the resistance to temperature of variation. तो इस कंडीशन में the resistance to temperature variation, तो अगर इस कंडीशन में हम लोग बात करते हैं तो जो हमारे अलग अलग क्लाइमेट के स्टेट्स होते हैं, प्लेस होते हैं, उस प्लेस पे जो भी हमारा वहाँ पे प्लास्टिक कंटेनर है वो अपने आप को किस तरह से वहाँ पे स्टेबल रखता है, उसके लिए हम लोग इस टेस्ट को यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि हम लोग यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं कि जो भी हमारा वहाँ पे कंटेनर होता है उसको एक ऐसे हमारे चैम्बर के अंदर वहाँ पे प्लेस करते हैं जिसका कि टेम्परेचर वहाँ पे 20 से 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो उसके बाद में हम लोग इसको यहाँ पे एक तरह से रखते हैं, फिर उसके बाद में उसको वहाँ पे कूल करते हैं और फिर हम लोग वहाँ पे वो रैपिडली उसको माइनस एट्टी डिग्री जो सेंटीग्रेड है उसके टेम्परेचर पे हम लोग 24 आवर तक के लिए उसको प्लेस कर देते हैं। तो जब हमारा जो 24 आवर है कंप्लीट हो जाता है तो फिर उसको हम लोग वहाँ पे एक तरह से निकालते हैं और उसका टेम्परेचर फिर इंक्रीज करके 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक उसका टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं और उसको इस टेम्परेचर पे 12 घंटे तक हम लोग छोड़ देते हैं। तो इस कंडीशन में जब हम लोग हमारा जो कंटेनर है उसको कूल करते हैं और रूम टेम्परेचर पे लेके आते हैं तो अगर उसमें हमें यहाँ पे एक तरह से किसी भी प्रकार का ब्रेक या डिटीरियोरेशन नहीं देखने को प्राप्त होता है तो उस कंडीशन में हमारा जो प्लास्टिक कंटेनर है वो इस टेस्ट को यहाँ पे पास कर जाता है, टेम्परेचर वेरिएशन की टेस्ट को यहाँ पे पास कर जाता है। तो I think so जो हमारे प्लास्टिक के Quality Control Test हैं और Metal Containers के Quality Control Test हैं वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.